नमस्कार साथियों, बोरला तालाब, सांचौर शहर के बोरला तालाब में कल एक युवक डूब गया था और उसकी जो तलाश है वो एसडीआरएफ की टीम ने शुरू कर दी है। पहले आपको मौका स्थिति दिखा देते हैं। एसडीआरएफ की टीम मौके पर मौजूद है और एसडीआरएफ की टीम ने सुबह से जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो शुरू कर दिया है। रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है और ये तालाब की तस्वीर आप देख पा रहे हैं जिसमें जो एसडीआरएफ की टीम के जो जवान हैं वो तालाब के अंदर आपको दिख रहे होंगे और लगातार एसडीआरएफ की टीम के जवान हैं वो इसी तरीके से सुबह से ही रेस्क्यू ऑपरेशन खुद तालाब के अंदर और रेस्क्यू ऑपरेशन चला रहे हैं ताकि उस को ढूंढा जा सके, उसकी तलाश की जा सके और उसको बाहर निकाला जा सके। क्योंकि कल ही डूबने की सूचना है वो सामने आई थी। बताया ये जा रहा है कि वो उसके चंपल और कुछ कपड़े हैं वो इस तालाब के दूसरे किनारे पर, जो ये बोरला तालाब है और इसी के किनारे पर मिले और बताया जा रहा है कि वो कपड़े उतार कर नहाने के लिए आया था और उसके बाद में उसका कोई सुराग नहीं लगा और जैसे ही डूबने की सूचना मिली पुलिस मौके पर पहुंची। स्थानीय गोताखोरों की मदद से कल रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया, तलाश की गई। अभी तक जो जानकारी है वो अभी तक पता नहीं लगा है। पुलिस के अधिकारी मेरे साथ मौजूद है, उनसे जानते हैं। सर, क्या नाम था इसका और कितने बजे सूचना मिली, कैसे डूबा, क्या था?
इसका पारसाराम सन मफाराम, जाति मेघवाल, उम्र पचास साल, निवासी पहाड़पुरा, हाल नर्मदा कॉलोनी सांचौर। ये करीब सूचना पाँच बजे शाम को मिली थी। उसके आधार पर थाने से पुलिस जाब्ता मौके पर पहुंच गया था और एसडीआरएफ को इसके बारे में सूचना दे दी दे दी थी। एसडीआरएफ की टीम पहुंच गई। स्थानीय गोताखोर एसडीआरएफ की टीम पहुंचने पर मृतक को तलाश किया जा रहा है।
ये मृतक यहाँ पे क्या लेना आया था? बताया जा रहा है कि कुछ कपड़े और चप्पल भी बाहर मिले।
मृतक के जो कपड़े जो बाहर पड़े हुए थे, उसके चाचा मांगीलाल ने उसको लास्ट में डूबते हुए देखा है। जो मृतक का चाचा लगता है मांगीलाल, उन्होंने भी तालाब में उसको डूबते हुए देखा है।
तो मतलब चाचा की कोई दुकान है यहाँ पे पास में,
हाँ, चाचा की दुकान है यहाँ पे।
तो उन्होंने डूबते हुए देखा।
हाँ, उन्होंने डूबते हुए देखा है।
ठीक है, और कपड़े और चप्पल किस किनारे पे मिले?
ये जो फर्स्ट एंट्री पॉइंट है दीवार के पास, वहाँ पे।
जी। क्या क्या मिला, कपड़े और चप्पल दोनों या और कुछ मोबाइल या ऐसा कुछ?
कपड़े और चप्पल।
कपड़े और चप्पल मिले। आपको कितने बजे सूचना मिली पुलिस को?
ये पाँच बजे करीब।
पाँच बजे करीब मिल गई थी। और आज एसडीआरएफ की टीम सुबह से ही रेस्क्यू ऑपरेशन कर रही है?
हाँ, सुबह से ही रेस्क्यू ऑपरेशन कर रही है। मौके पे एडिशनल एसपी साहब, तहसीलदार साहब वगैरह मौके पे ही सुबह थे।
तो लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन है वो लगातार जारी है। ये इनके कुछ परिजन भी मेरे साथ मौजूद है, उनसे भी जानते हैं क्या नाम था, कितने बजे सूचना मिली, क्या करने आया था यहाँ पे, क्या जानकारी सामने आई अभी तक?
पारसाराम।
हम्म।
यहाँ मतलब इनका घर है।
कितना दूर है घर?
ये नज़दीक ही है, पास में ही है।
बराबर, ठीक है, पास में ही घर है
हाँ और हाँ जो यहाँ रहता है या पाँच की चार किलोमीटर पे दूर।
जी।
किसी खेती बाड़ी करता है वहाँ।
हाँ,
ये घर के पास में ही घर इधर है, खेती बाड़ी वहाँ करता है, मिलने के लिए आए थे इधर।
वापस घर पे आया था।
हाँ तो दुकान पे खड़ा था, इन्होंने बीड़ी वगैरह पी है।
ठीक है, वहाँ पे दुकान किसकी, इसकी चाचा की है?
तो उनके यहाँ इनके चाचा की दुकान है।
ठीक है, फिर
फिर ये कपड़े उतार के स्नान करने लिए इसमें चला आया।
हाँ।
चाचा ने देखा डूबते हुए कि इसमें डूबा है।
बराबर। चाचा को कुछ बोल के आया था कि मैं नहाने जा रहा हूँ या ऐसा कुछ बात हुई थी क्या चाचा से?
नहीं सर वो तो मैं तो मालूम नहीं था लेकिन चाचा बीड़ी पी के, के निकला है यहाँ से।
हाँ। बराबर। चाचा को कुछ बताया क्या? चाचा ने आपको बताया कि कुछ बात हुई या ऐसे कुछ?
नहीं चाचा ने कुछ बताया नहीं इनको।
बराबर। और वहाँ पे क्या मिला? कपड़े, चप्पल और क्या मिला?
कपड़ा चप्पल सिर्फ़ मिले दूसरे कुछ नहीं इसके पास था।
बराबर। नहाने के लिए आया था।
नहाने के लिए मतलब आ गया था। कभी नहीं नहाता है कभी ये सोलह सत्रह तारीख को पानी आया था कम से कम।
ठीक है। हाँ।
बीस पच्चीस दिन हो गया इस पानी में।
हाँ।
कभी नहीं आया था आज मतलब दस कल आ गया।
कल आ गया। ठीक है। एक बात बताइए, शादीशुदा है या बच्चे हैं या क्या?
नहीं बच्चे नहीं हैं उनके।
हाँ।
शादी की हुई बीस बीस साल हो गए इनको कम से कम करीब।
बीस साल हो गए शादी किए हुए, बच्चे नहीं हैं।
हाँ बच्चा नहीं है।
ठीक है। और संयुक्त परिवार रहते हैं या अकेले रहते हैं?
ये अभी जो खेती बाड़ी करता है वहाँ अकेले रहते थे।
बराबर। क्या उम्र होगी?
इसके हो गई चालीस से पैंतालीस कम।
बराबर। तो ये है, एक बार और आपको रेस्क्यू ऑपरेशन की तस्वीरें दिखा देते हैं। ये रेस्क्यू ऑपरेशन की तस्वीरें हैं। ये देखिए, सुबह से ही इसी तरीके से जो एसडीआरएफ की टीम के जो जवान हैं वो लगातार चला रहे हैं। एसडीआरएफ की टीम के कुछ लोग भी हैं, उनसे भी हम आ, बात करने की कोशिश है वो आ, करते हैं कि आ, क्या कुछ है, कितने बजे टीम पहुंची है, कहाँ से पहुंची है, पूरी जानकारी भी लेंगे एसडीआरएफ से भी। आ, सर, कहाँ की टीम रहने, कहाँ की टीम है, कितने बजे पहुंच गई थी और क्या-क्या ऑपरेशन में अभी रेस्क्यू ऑपरेशन में क्या-क्या किया जा रहा है?
भीनमाल से आए हैं हम। भीनमाल ठहरी हुई थी टीम और रात को दस साढ़े दस बजे यहाँ गए थे और सुबह आठ साढ़े आठ बजे रेस्क्यू शुरू कर दिया।
बोट भी ना आपने तालाब में उतार दिए?
हाँ बोट तालाब में उतार दी और डीप ड्राइविंग का सेट लगा के डेढ़ घंटे से डीप ड्राइविंग से सर्च किया।
बराबर।
और अभी करंट लोकेशन का पता नहीं है किसी को कहाँ गिरा कहाँ डूबा, इसलिए अब प्रयास कर रहे हैं और बॉडी मिली नहीं है।
अभी तो कोई पता नहीं लगा। बराबर। जी। कितने जवान लगा दिए गए हैं रेस्क्यू ऑपरेशन में?
हम रेस्क्यू ऑपरेशन में सात आठ आदमी अंदर रेस्क्यू ऑपरेशन कर रहे हैं, लगे हुए।
लगे हुए कर रहे हैं। हाँ, एक जानकारी ये भी बताइए कि रेस्क्यू ऑपरेशन में क्या-क्या संसाधन लगाए गए हैं, क्या-क्या संसाधन की आवश्यकता रहती है इसमें?
इसमें बोर्ड है, बोर्ड लग कर रखी है, बोर्ड अंदर उतार दी, लाइफ जैकेट, लाइफ बॉय, बिलाई, ये सामान है, ये सब लेकर के अंदर गए हुए हैं रेस्क्यू करने के लिए जवान।
जी।
और डीप ये लगभग अंदाजन कहीं पैंतीस फुट है, कहीं चालीस फुट है, कहीं पचास फुट है, इसकी गहराई इतनी अलग अलग जगह बता रही है, ऐसे गहराई है इसकी।
कितना गहरा है, कोई जानकारी मिल पाई कितना गहरा है? अलग अलग है। ठीक है। तो गहरा होने से भी दिक्कतें आ रही होगी रेस्क्यू ऑपरेशन में?
हाँ, गहराई में दिक्कत आती है, अंदर जाने में वापस आने में दिक्कत आती है। गहरा ज़्यादा होने के कारण अंदर जाना मुश्किल होता है थोड़ा, और थोड़ी ये कंटीली झाड़ियाँ वगैरह भी ये भी है अंदर, तो उससे भी दिक्कत आती है बोट चलने में वगैरह में, इसमें बिलाई अलूझ जाती है।
बराबर। जी। बराबर। तो ये देखिए, एक बार आपको दिखा देते हैं, ये रस्सी है, रस्सी के सहारे तमाम जो जवान हैं एसडीआरएफ की टीम के वो नज़र आ रहे होंगे, बोट नज़र आ रहे होंगे, उस बोट से भी तलाश की जा रही है और जवान खुद जो है, क्योंकि ये बता रहे हैं कि गहराई भी इसकी ज़्यादा है और गहराई ज़्यादा होने के चलते दिक्कत का सामना है वो भी करना पड़ता है। कंटीली झाड़ियाँ भी, जिस कारण भी एसडीआरएफ की टीम को रेस्क्यू ऑपरेशन में दिक्कत तो ज़रूर आती है, लेकिन जिस तरीके से क्योंकि ये पूरे जवान है वो ट्रेंड होते हैं, प्रशिक्षित होते हैं और उसी को लेकर एसडीआरएफ की टीम सुबह जैसे ही रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया तब से लेकर लगातार कंटिन्यू जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो लगातार जारी है और तलाश है वो की जा रही है। तो मैं आपका साथी लूणाराम जालोर।